हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज मैं बनाऊंगी होटल जैसी मसाला चाय घर पे, तो मसाला चाय घर पे बनाने के लिए मैंने आधा इंच अध्रक का टुकडा ले लिया है, इसको मैं अच्छे से क्रश कर लूँगी, और आधा इंच दालचीनी है, दो छोटी हरी लाइची है, और आधा कप पानी, ये मैं सिर्फ एक कप चाय बना रही हूं, तो मैंने आधा कप पानी ले लिया है, फ्राइंग पैन में म इसको अच्छे से खौला लूँगी पानी को, पानी अच्छे से खौल गया है, तो अब हम इसमें एक टेबल स्पून चाय की पत्ती डाल देंगे, और अब मैंने ये अध्रक इलाइची और तालचीनी को अच्छे से कूट लिया है, तो अब हम इन सब को एक साथ इसमें डा गए हैं चाई की पत्ती ने अपना कलर अच्छे से छोड़ दिया है अब हम इसमें ये आधा कप दूट डाल देंगे और दूट डालने के बाद फिर हम इसको मेडियम फ्लेम पे दो से धाई मिनट के लिए इसको पकने देंगे अच्छे से चीनी हम अपने स्वाद के अनुसार डालेंगे तो इसमें मैं डे टेवल स्पून चीनी मिला रही हूं चाय हमारी अच्छे से पक चुकी है कलर भी बहुत अच्छा आया है और खुश्बू भी बहुत अच्छी आ रही है अब हम गैस को बंद कर देंगे और चाय को चान है बहुत ही टेस्टी और खुश्बूदार बना है आप इसी तरीके से चाय बार जरूर बनाएं आपको यह चाय की रेसिपी बहुत पसंद आएगी थैंक्स पर वाचिंग